क्या आपको पता है PUBG में सबस्यादा कील का वर्ल्ड रिकॉर्ड किसका है क्या आपको पता है हमारे इंडिया के जो फ्लैक के कलर होते इन कलर का मतलब क्या होते क्या आपको पता है डॉग्स कितने दूर तक के साउंड को सुन सकते और कि आपको पता है कि हमारे brain का weight कितना होता है तो ऐसे ही amazing, interesting और random facts को सुनने के लिए तैयार हो जाओ Fact number 15 आपको तो पता हुआ कि dogs के ears हम human के ears से ज़्यादा शाफ होते लेकिन कि आपको ये पता है कि उनके ears हमारे ears से कितने शाफ होते मतलब dogs कितने decimal sound को सुन सकते और हम humans कितने decimal sound तक सुन सकते तो हम humans normally 20 kilohertz के sound की frequency को सुन सकते और वही dogs 45 kilohertz तक की sound की frequency को सुन सकते मतलब इसे example समझते समझे कि कोई sound हमें 20 feet की तुरी से सुनाई दे रहा है तो वही same sound dogs को 80 feet की तुरी से सुनाई दे सकता है मतलब dogs के ears हम human के ears से चारगोना ज्यादा शाफ होते Fact No.14 क्या आपको पता है एक elephant वाटर को 19.2 km की दूरी से smell कर सकता है क्योंकि उनकी nostrils होती है जो उनके trunk में smelling और breathing का काम करती है वो बहुत ही powerful होती है जो वो किसी भी चीज़ को बहुत ही ज्यादा दूर से smell कर सकते इसलिए elephant water को 19.2 km की दूरी से smell करकर detect कर लेते कि वहाँ पे water present है Fact No.13 क्या आपको पता है हमारे brain का weight कितना होता है मतलब अगर हम हमारे सर में इसे brain को side निकाल दे और उसका weight निकाल दे तो कितना होगा तो हमारे brain का weight 3 pounds होता है मतलब 1.3 kg Fact No.12 क्या आपको पता है USA में 50 states है और उसमें 49 states के flags rectangular है मतलब USA के 49 states के flag rectangular shape में है सिफ एक state ऐसा है जिसका flag rectangular नहीं होता है और उस state का नाम है OEO OEO एक ऐसा state USA में जिसका flag triangular swallowtail के जिसका flag दिखाई देता है Fact No.11 क्या आपको पता है एक eagle एक young deer को अपने पैरों से lift करके हवा में जाके kill कर सकती है मतलब एक young deer जिसका weight लगबग 3.6 kg होता है उसे एक eagle अपने पैरों से lift करके हवा में जाके मार सकती है मतलब एक eagle के leg में इतना power होता है कि वो 3.6 kg के किसी भी चीज को उठा सकती है Fact No.10 क्या आपको पता है हम तब तक किसी भी खाने को test नहीं कर पाते है जब तक वो खाना हमारे मुख के अंदर जो सलावा प्रेजन्ट होता है उससे fully तरह mix नहीं होता क्योंकि जो हमारे खाने के अंदर chemicals प्रेजन्ट होते वो जब तक हमारे मुख के अंदर के सलावा के साथ fully dissolved नहीं होते तब तक हमें उस खाने का टेस्ट का पता नहीं लगता और जो हमारे मुझे अंदर टेस्ट बढ़ प्रेजेंट होते वो भी उस खाने के टेस्ट को detect नहीं कर पाते Fact No.9 क्या आपको पता है हम जो small letter में I और J लिखते है उनके उपर जो dot रहता है उसको क्या कहते है मतलब आपको लगता होगा कि इस dot का तो कोई नाम या फिर कोई use नहीं होता है लेकिन इस dot का एक नाम है और उस dot को title कहा जाता है मतलब यह जो I और J के उपर dot होते है इनका एक specific name है और उसका name है title Fact No.8 क्या आपको पता है यह जो हमारा इंडिया का flag है जिसे तिरंगा कहते है इस flag पर यह तीन color ही क्यों होते है मतलब यह जो saffron, white और green color है यही तीन color specifically क्यों होते है और यह color किस चीज़ को represent करते है तो यह जो हमारा saffron color होता है इंडिया के flag में यह sacrifice और courage को represent करता है और जो green color होता है वो fertility, faith और growth को represent करता है और जो हमारे इंडिया के flag में white color होता है वो हमारे country की purity और truth को represent करता है और जो white color के बीच में अशोक चक्रप present होता है वो हमारे country की motion of growth को represent करता है तो हमारे country की growth को दिखाता है तो इसलिए हमारे इंडिया के फ्लैक पर ये तीन कलर होते हैं क्योंकि हमारे पूरे इंडिया को डिफाइन करता है कि हमारा इंडिया ऐसा है पैक नमबर सेवेन क्या आपको बता है स्पेस में सबसे पहले किसने क्या खाया था तो एक USA रेश्टराण और जिनका नाम जॉन ग्लेन है उन्होंने 1962 के मिशेन में सबसे पहले स्पेस में एपल सॉस खाया था मतलब स्पेस में सबसे पहले एपल सॉस खाया गया था पैक नमबर सिक्स क्या आपको बता है मलेशिया में एक रेश्टराण थे जिसमें आपके फिटनेस को देखकर आपको डिसकाउंट दिया जाता है मतलब अगर आप इन गैप में से एंटर करने में सक्सेसफूल होते हैं तो आपको उसके हिसाब से डिसकाउंट दिया जाता है मतलब अगर आप उस 100% discount के gap में से enter करने में successful हो जाते हो तो आपको really में वो restaurant 100% discount देगा आपके किसी भी food पर मतलब लोगों को fit रखने का क्या मसता तरीका है ना ये Fact number 5 क्या आपको बता है एक बार चायना के capital बीजिंग में लगातार 11 दिनों तक traffic jam हो गया था मतलब वाखई में उस state में 11 दिनों तक traffic jam हो गया था और उस traffic jam का कुछ ऐसा वीव था मतलब इतना लंबा traffic jam Fact number 4 क्या आपको बता है हमारे brain की memory power इतनी powerful होती है कि वो 3 million hours के video या फिर audio को याद रख सकते है मतलब समझे कि अगर आपने अभी अभी एक 3 hours की film देखिए तो समझे कि आपको 3 hours की film पूरी तरसे याद है वैसे हमारा brain 30 lakhs तक के video या फिर audio को याद रख सकता है Fact number 3 क्या आपको बता है अगर आप च्विंगम चबाते हुए कुछ भी चीज याद करते हो तो अगर आप अगले बार उसी same flavor के च्विंगम को चबाते हो और उस चीज को याद करने की कोशिश करते हो तो आपको वो चीज फटा-फट याद आने लग जाती है हमारे brain में एक ऐसा chemical reaction होता है जो कि flavors को detect करता है अगर आप वही same flavor उस चीज को याद करने में use करते हो तो आपको चीज फटा-फट याद आने लग जाती है Fact number 2 क्या आपको पता है अगर आप पीडियो फाइल डाउनलोड करते हो और उसके end में exe लिखा हुआ आता है तो आप उस पीडियो फाइल को तुरंती डिलेट कर देना क्यूंकि वह वाइरस होता है जो कि आपके फोन को खराब कर सकता है और आपके फोन या फिर लैप्टॉप के functioning system को down कर सकता है इसलिए उस पाइल को तुरंती डिलेट कर देना पैक नमबर वन क्या आपको पता है पब जी में सबसे रदा कील का world record किसका है तो एक बंदा जिसका नाम भाशर खलील है उसने एक सिंगल मैच में 92 किल्स किये मतलब इस बंदे ने सच में एक सिंगल मैच म यू प्रेस कर लेन